ये कहानी है केशा नाम के एक लड़के की जो अपने अंकल के साथ जादू दिखाया करता था वो अपने दोस्त के साथ किराय की कमरे में रहता था और उसकी मालकिन काफी बार उसे किराया देने को कह जुकी थी उसे अपने अंकल से भी जादू ठीक से ना दिखाने के लिए त पढ़ती रहती थी, कुल मिला कर उसकी जिंदगी बेकार ही जल रही थी, एक राच शो के बाद उसने एलीसिया नाम की एक खुबसूरत रिपोर्टर को देखा, उसके सुन्दरता देख कर उसकी आखे बस वहीं दिकी रह गई, लेकिन उसके अंकल ने उसे डाट कर बाहर भग एलीसिया ने बाद में कैशा से मिलकर उसके जादू के बारे में बात की, क्योंकि असल में वो जादू के बारे में एक आर्टिकल लिख रही थी, एक दिन एलीसिया अपने बॉइफरेंड के साथ उनका शो देख में आ गई, उसे किसी और लड़के के साथ देख कर कैशा के तो दिल के अर्मान आसूं में वै गए, जादू में उसका ध्यान लगा नहीं और पूरे शो की ऐसी तैसी हो गई, फिर उसके अंकल ने एलीसिया को इनसान काटने वाला जादू दिखाने के लिए बुलाया, लेकिन उसकी बजाए उसका बॉइफरेंड उपर आ गया, उसे देखते ही कैसे आके तो दिल में काटे चुप रहे थे, वो तो उसके बॉइफरेंड को असी अग में काटने वाला था, कि उसके अंकल नहीं जादू समाला, बाद में अंकल ने उसकी इस खतरनाग भेवकूफी की वज़ा से उसे नौकरी से ही निकाल दिया, लेकिन कैशा क पमानना था कि अधर गोल की पर खड़ा हो, तो क्या हम बॉल शूट भी ना करेंगे, उसे कोई परवा नहीं थी कि अलीसिया का बॉइफरेंड है, वो तो वस उसे पठाने में लग गया, उसे लगता था कि अगर वो अमीर और हैंसम होता, तो अलीसिया ज़रूर उसकी हो ज चला दी, फिर उसने कैशा से 20 डॉलर उधार मांग दिये, इसके वदले उसने कैशा की कोई भी इच्छा पूरी गर्मे का वादा किया, कैशा बहुत मिराश था, इसके लिए उसे कोई फरक में ही पड़ा कि ये बिखारी क्या बकरा है, उसने उसे 20 डॉलर दे दिये, लेकि कि वो अकेले कुछ संभाल नहीं पा रहा था, कैशा नीद में ही उठा और उसने जमीन पर पड़े धेर सारे डॉलर्स पर ध्यानी नहीं दिया, उसे तो ये भी ऐसास नहीं हुआ कि वो दर्वाजे के आर पार वोकर जा रहा था, तब ही उसने खबर सुनी कि ये बैंक में चोरी हो गई है, और वहां किसी के भी घुसने का कोई जुराग नहीं मिला था, तब जाकर कैशा को याद आया कि पिछली रात आखिर हुआ क्या था, उस दर्वाजे के अंदर घुसकर वो हैरान रह गया, उसे लगा कि ये सब एक सपना है, इसलिए उसने चेक करने के लिए अपने सर पर एक इंक दे मारे, लेकिन उसे कोई चोट नहीं आई, अब ये साफ था कि उसे दर्वाजे दीवारों में से आरपार होने की सूपर पावर मिल गई है, इसके बाद वो गलती से एक बच्चे के कमरे में पहुँच गया, जो बीमार था, बच्चे ने कहा कि वो रिक्ष में जाना चाता है, और वो ये भी जाना चाता था कि कैशा अंदर कैसे आया, लेकिन कैशा के सर पर तो बस एलीसिया की धुनसवार थी, उसमें अपने शक्तियों से उपर जाने का फैसला किया, कहीं लोग म्यूजिक बना रहे थे, तो कहीं आत्माव जिवाते गरन लाजे निकाल कर, उन्हें परिशान करने की कोशिश की, जब इस तरीके से भी काम नहीं बना तो उसने एक पेंटिंग में गुस कर, ऐलीसिया के बॉइफरेंट को पुरी तरह डरा दिया, बाद में उससे याद आया कि वो शक्तियां मिलने के बाग बैंक गया था, और उसन पुलीस वाले ने रोक लिया, उसने अपनी शक्तियों का इस्तमाल करके पुलीस वाले के जूते वान दिये और उसे चक्मा देकर भाग निकला, शाम को बैंक वाले उसके घर तक पहुँच वै, योगि वो खुद ही बैंक में कागस पर अपना नाम और पता लिखकर वो लोग उसे पैसे चुराने के लिए पकड़ने आये थे, अभी घर की मालकिन वहाना गई, और उसके दोस्त ने उसे बताया कि घर पुराना होने की वज़े से अब गैस की पाइप कमजोर हो जुकी है, लेकिन वो तो कुछ सुनने को राजी ही नहीं थी, उसमें गैस जला अधी और उसी वत पूरे घर में सबर्दस दमाका हुआ, अगर कैशा अपनी शक्तियों का इस्तमाल करके उन्हें ना बचाता, तो सब के जब जलकर खाक हो गई होते, इसके बाद कैशा और उसका दोस्त एक बड़े घर में रहने लगे, अब कैशा की बाकी लड़कियों से मिलकर जिंदगी के मज़े लूटने की बारी थी, लेकिन जैसे ही उसने अपनी सॉक्स मिका ली, वो एक ही जटके में पूरी बिल्डिंग से नीचे जा गी रहा, योगि कैशा ने धमाके में उन बैंक आफिसर्स की भी जान बचाई थी, इसलिए उसका ऐसान चुकाने के न ली और उसे समझा गया था कि कैशा को कैसा वर्वरंट चाहिए, अब वो उसका दिल जीतने की कोशिश में लग गया, कैर उस बिखारी ने उसे शक्तियां अच्छे कामों के लिए दी थी, लेकिन लड़की पटाना दिया अच्छाई कान, अगले दिन उसने ऐलीसिया की फे के साथ चल दी, उसके बॉस ने उसे लेट होने पर खूब डाटा, और कैशा ने भी ये सब देख लिया, जब ऐलीसिया के बॉस की नजर कैशा पर पड़ी, तो वो डर के मारे अपने घुटनों पर बैठ गया, कैशा की वज़ा से ऐलीसिया को एक इंटरनाशनल लेवल की न्यूस कवर करने का मौका भी मिल गया, अलीसिया ने कैशा को 200 डॉलर देख कर फटाफट वहां तक पहुंचाने को कहा, वो तो मीटिया पास दिखा कर अंदर चली गई, वेगिन कैशा को सिक्योर्टी वालों ने पकड़ लिया, लेगिन उसे भला कौन रोख सकता है, वो इसनी शक्तियों का इस्तमाल करके भीवार के पाल चला गया, वो अंदर जाकर अलीसिया का पीछा करने लगा, अंदर अलीसिया आइसलेम के प्रधान मंत्री से मिली, और उसे उनका इंटर्व्यू लेने का मा का भी मिला, वो खुशी के मारे पागल सी हो गई थी, और उसने एकसाइटमेंट में कैशा को किस कर दिया, कैशा को अपनी किसमत पर विश्वास ही नहीं हो रहा था, उसके यूं अचानक से किस करने पर कैशा बिलकुल हक्का बक्का रह गया, अब उसे अलीसिया के साथ जिंदगी बिताने के सपने दिखाई देने लगे थे, लेकिन अली के चकर में कैशा उसके आफिस में आ पहुंचा और दिवार के पीछे छुपकर उसे चूने लगा, वो चुपकर एलीसिया को किस करना चाता था, लेकिन अचानक वहां कोई दूसरा आदमी आ गया और कैशा का मिशाना चूक गया, कैशा की ही वज़े से एलीसिया के बॉस न अपने बॉइफ्रेंड को ही चाहती थी, इससे बेजारे कैशा का दिल तूट गया, अब वो दिल तूटा आशिक वन कर उस बीमार बच्चे के साथ ही दाइन पास करने लगा, उसे पदा चला कि उस बच्चे की माँ उसका अंतरिक्ष में जाने का सपना पूरा करने के कि वो एक सपना देख रही है, कैशा ने भी मौके पर चौका मार दिया और उसे साथ लेकर दिवार के पार हो गया, फिर वो दोनों एक ट्रेन की छट ने कूट कर अंदर आ गए, दोनों ने यूही मस्ती करते हुए पूरी रात गुजार थी, लेकिन वो अब भी उससे प्य अचा नहीं छोड़ा और उसके करीजाने का मौका ढूनने लगा, वो सर्फ उसकी खूबसूरती पर मरता था, यबकि सक्चित द्यार के लिए एक दूसरे को समझना बहुत जरूरी है, लेकिन कैशा उसकी चाहत में अंधा हो चुका था, इसलिए ये समझदारी वाली बाते उसके पल ले करना पड़ती, एक दिन तो वो एलीसिया के चक्कर में एक लंबी सी बिल्डिंग के शीशे पर ही लटा गया, और अपने प्यार का इजहार करने लगा, अधर लड़का रम्यांटिक बुरा है, दलसल वो बहुत सारे लोगों के सामने उसे प्रपोज करके, उस गेस्ता देखकर एलीसिया डर के मारे बेहोश हो गई, और उसे हॉस्पिटल में भरती करवाना पड़ा, क्या शागो डर था कि गिरने की वज़ा से उसके दिमाग के स्क्रूड ढीले ना हो गए हो, इसलिए वो भी अपना सारा सिस्टम चेक करवाने हॉस्पिटल में पहु उसकी परिशानी समझ कर कैशा को एसास हुआ, यह उसे अपनी शक्तियों का इस्तमाल लड़कियां पटाने के लिए नहीं, लोगों को बचाने के लिए करना चाहिए, इसके बाद उसका दिल पिखल गया और उसने अपने सारे पैसे उस लड़की को दान करती है, अलीसिया क जब इस बारे में पता चला तो वो बेहत खुश हुई, उसके लिए लड़के का सुंदर या अमीर होना जरूरी नहीं था, जरूरी ये था कि लड़का दिल का अच्छा हो, कैशा की अच्छाई से इंप्रेस होकर वो जल्दी से उससे मिलने पहुंची, अब तक उस बिखा पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना